Hi everyone, welcome back to banking boost YouTube channel. आज मैं इस पार्टिकुलर वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करूंगा ESIC UDC computer skill test के लिए, और ये टॉपिक है how to save file in correct format in exam. आप लोगों को फाइल को किस तरह से करेक्ट फॉर्मेट में सेव करना है मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। एग्जाम के अंदर आप लोगों को किस तरह से करना है, ठीक है, चाहे वो ms PowerPoint हो, ms word हो या फिर एम एस एक्सेल हो। चलो हम लोग सारा चीज़ देखेंगे एक एक करके। तो पहले मैं पीडीएफ को ओपन कर लेता हूँ जिसमें जनरल इंस्ट्रक्शन सारा चीज़ दिया गया है। तो ये है ESIC का पीडीएफ जहाँ पर सारा चीज़ जनरल इंस्ट्रक्शन आप लोगों को दिया गया है। ये है सैंपल पेपर जो कि कल ही रिलीज हुआ था, यहाँ पर सारा इंस्ट्रक्शन आप लोगों को दिया गया है। और ये जो भी इंस्ट्रक्शन आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर बहुत सारा पॉइंट है, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ आप लोगों को बताऊंगा आप लोगों को फाइल सेव किस तरह से करना है। अगर आप लोगों को सभी पॉइंट के बारे में जानकारी चाहिए तो मैंने एक ऑलरेडी वीडियो कवर कर चुका हूँ। अगर आप लोगों ने उन वीडियो को नहीं दे, उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप लोगों को उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो आप लोग एग्जाम से पहले जरूर उस वीडियो को देख लेना क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलो मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों को फाइल को किस तरह से करेक्ट फॉर्मेट में सेव करना है, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर फाइव पॉइंट से स्टार्ट यहाँ पर दिया गया है कुछ instruction. The PowerPoint file created by the candidate, जो आप लोग क्रिएट करोगे, should be saved with file name. आप लोग को फाइल नेम में यहाँ पर सेव करना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोग को अपना रोल नंबर देना पड़ेगा, देन क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देना पड़ेगा। यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर आप लोगों को दिखाया गया है। अगर आप लोगों का रोल नंबर जो भी है, मान लो कि one one zero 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 three six है, तो आप लोग को यहाँ पर रोल नंबर देना है। देन आप लोग को डैश लगा के क्वेश्चन नंबर देना है। और पावर पॉइंट जो है क्वेश्चन नंबर ए में आता है, वर्ड आप लोगों का क्वेश्चन नंबर बी में आता है और एक्सेल आप लोगों का क्वेश्चन नंबर सी में आता है। तो ये पावर पॉइंट है, तो देख सकते हो यहाँ पर ए यहाँ पर इंडिकेट किया है ए। देन आप लोगों को .ppt आप लोगों को फॉर्मेट में सेव करना है, ठीक है। तो इसी में बहुत किसी को डाउट है .ppt में किस तरह से सेव करें। उसी तरह आप लोग को ms word में भी ms word का भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है। ms word में आप लोग को .doc में यहाँ पर सेव करना पड़ेगा और एक्सेल में आप लोग को .xls में सेव करना पड़ेगा। लेकिन क्या प्रॉब्लम क्या है, 2007 या फिर उसके ऊपर वाले वर्जन में आप लोगों को .ppt, .doc, .xls आप लोगों को बाय डिफॉल्ट नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। यही आप लोगों का प्रॉब्लम हो रहा था, इसीलिए मैं इस वीडियो को कवर कर रहा हूं आप लोगों के लिए। तो चलो देख लेते हैं, पहले हम लोग समझेंगे .ppt और डॉट बसेस .pptx में क्या डिफरेंस है। ये आप लोग समझ जाओगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि क्या आप लोगों का डाउट था, ठीक है। तो चलो मैं आप लोगों को एक एक करके समझाता हूँ। तो मैं इसको पहले जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो देखो उन्नीस से लेकर 2003 का जो भी ऑफिस का वर्जन था वहां पर आप लोगों को dot P P T, dot D O C, dot X L S देखने को मिलता है, ठीक है। लेकिन 2007 या फिर उससे जो भी न्यू वर्जन का है वहां पर आप लोगों को dot P P T X, dot, dot D O C X देखने को मिलेगा और dot X L S X आप लोगों को एक्सेल में देखने को मिलेगा। कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। पावर पॉइंट के लिए आप लोगों को पीपीटी एक्स, वर्ड के लिए आप लोगों को डॉक एक्स और एक्सेल के आप लोगों को XLS देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यही डिफरेंस है, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को। 2003 तक आप लोगों को ये फॉर्मेट देखने को मिलता है और 2007 और इससे जो भी आगे का वर्जन है आप लोगों को ये वाला चीज़ सारा देखने को मिलता है। अब आप लोगों को लेकिन बोला गया है .ppt में सेव करना है, .Doc में करना है, .xls में करना है। तो आप लोग किस तरह से करोगे मैं इस वीडियो में आप लोगों को बता देता हूँ, आप लोगों को सारा कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा। तो मैं इसको पहले तो हटा देता हूँ, चलो मैं यहाँ से हटा देता हूँ इसको। उसके बाद मैं आप लोग को यहाँ पर बता, बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग को सेव करना है। मान लो आप लोग ये वाला फाइल बनाए हो पावर पॉइंट, मैं एक एक करके सभी में दिखाऊंगा, पावर पॉइंट में भी दिखाऊंगा, एक्सेल में भी दिखाऊंगा और ms word में भी दिखाऊंगा, सारा चीज़ एक एक करके दिखाऊंगा सेव करके, ठीक है। तो चलो पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोग जब भी एग्जाम वहां पर स्टार्ट करोगे उससे पहले आप लोगों को एक डेस्कटॉप के अंदर एक सेव एक फाइल बना लेना है आप लोगों को, कोई भी, जैसे CST आप लोग लिख दोगे, आप लोग को डेस्कटॉप में ही सेव कर लेना है, ठीक है। एक फाइल बना के वहां पर रख लेना है, फिर आप लोग को वहीं पर एक एक करके सेव करना है। तो चलो मैं सारा चीज आप लोग को डिटेल में बताता हूँ तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। तो मैं फाइल में चले जाता हूँ। फाइल में जाने के बाद मैं यहाँ पर आप लोग को फाइल में जाने के बाद यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर आप लोग को लोकेशन देखने को मिलेगा। तो आप लोग को डेस्कटॉप में क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो डेस्कटॉप, ठीक है। डेस्कटॉप में क्लिक करने के बाद आप लोगों को एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेना है। तो न्यू फोल्डर आप लोग कैसे क्रिएट करोगे, आप लोग को यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप लोग का एक न्यू फाइल यहाँ पर आ जाएगा। इसका कुछ भी आप लोग अपने हिसाब से वहां पर नाम दे सकते हो। तो मैं यहाँ पर यहाँ पर CST कर देता हूँ, ठीक है, CST 2022 मैं कर देता हूँ, ठीक है। और इसी के अंदर आप लोग को एक एक करके सभी सेव करना है, जैसे कि पावर पॉइंट हो गया, एक्सेल हो गया, ms word हो गया। तो मैंने एक फाइल तो यहाँ पर बना दिया, क्रिएट कर दिया। अब चलो हम लोग सेव करके एक एक करके समझेंगे। तो मान लो कि आप लोग ने ये वाला जो स्लाइड है आप लोग ये वाला बनाया और आप लोगों को ये सेव करना है। तो आप लोग कैसे करोगे, तो आप लोगों को यहाँ पर फाइल में जाकर आप लोग यहाँ पर सेव कर सकते हो, या फिर आप लोग कंट्रोल एस डायरेक्ट प्रेस कर सकते हो। कंट्रोल एस भी अगर करोगे तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे, या फिर आप लोग कंट्रोल कंट्रोल नहीं करना, आप लोग को F12 प्रेस करना है। F12 जैसे ही प्रेस करोगे तो आप लोग को यहाँ पर सेव में आ जाओगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, कंट्रोल एस जैसे करूंगा तो यहाँ पर मैं आ जाऊंगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, कहाँ पर सेव करना है, जहां पर आप लोगों ने एक फाइल बना के रखा है। कहाँ पर आप लोगों ने एक फाइल बनाया था, डेस्कटॉप में बनाया था। तो आप लोग ब्राउज करके भी जा सकते हो या फिर आप लोगों को यहाँ पर भी शो हो जाएगा, ठीक है। तो मैं चलो अभी आप लोगों को ब्राउज करके ही बता देता हूँ ताकि आप लोगों का कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मैंने जैसे ही ब्राउज में गया तो देखो डेस्कटॉप में मैंने एक फाइल बना के रखा था, अभी जस्ट बनाया था C S T two thousand twenty two, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, जैसे कि इंस्ट्रक्शन में आप लोगों को बताया गया था, देखो एग्जाम्पल के तौर पर आप लोगों को रोल नंबर देना है, उसके बाद आप लोगों को क्वेश्चन नंबर भी देना है। तो चलो मैं यहाँ पर दे देता हूँ। तो आप लोगों का रोल नंबर यहाँ पर दे देना है। रोल नंबर जैसे कि आप लोग यहाँ पर रोल नंबर दे दिया। रोल नंबर आप लोगों का क्या है, जो भी है आप लोग वहाँ पर दे सकते हो, वन टू थ्री फोर दे, दे देना अपने हिसाब से। उसके बाद आप लोगों को क्वेश्चन नंबर भी दे देना है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन नंबर भी दे दो अपने हिसाब से। तो ये क्वेश्चन नंबर ए है, ठीक है, ध्यान रखना। तो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ए भी कर दिया, जिस तरह से यहाँ पर देखो बोला गया था उसी तरह से मैंने कर दिया। एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग डायरेक्ट भी इसी तरह से भी दे सकते हो। अब बात है कि .Ppt में कैसे सेव करें, ठीक है, क्योंकि 2007 या फिर उसके आगे का वर्जन में आप लोग को .ppt बाय डिफॉल्ट नहीं देखने को मिलता है। अगर आप लोग डायरेक्ट इस तरह से सेव कर लोगे तो ये .pptx में सेव होगा, ठीक है। तो आप लोग को ये चीज़ें ध्यान रखना, आप लोग किस तरह से करोगे तो मैं बता देता हूँ आप लोगों को। मैं आप लोगों को दो एक एग्जांपल और दे के दिखाता हूँ, ठीक है। पहले मैं इसको अलग सेव करता हूँ, उसको भी मैं अलग सेव करूंगा तो आप लोग ज़्यादा समझ में आएगा। तो चलो मैं इसको अभी बाय डिफॉल्ट कर, कर लेता हूँ, जो कि 2007 का वर्जन में रहता है PPTX। तो चलो मैं इसको सेव कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं इसको जनरल सेव कर लिया, ठीक है। लेकिन अब मैं करूँ, करूँगा .ppt, .ppt में, ठीक है। तो चलो मैं इसको कैसे सेव करूँगा, मैं फिर से इसी फाइल को सेव कर लेता हूँ, ठीक है, अलग नाम से। तो मैं यहाँ पर फाइल, फाइल में जाऊंगा, अब मेरे को सेव एज करना पड़ेगा, ठीक है। आप लोग जब न्यू फाइल को करते हो तो उसमें सेव करना पड़ता है, और जब सेम फाइल को आप लोग करोगे तो आप लोग सेव एज करना पड़ता है, ठीक है। तो आप लोग को सेव एज करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। मैं यहाँ पर आप लोग को दिखा रहा हूँ, इसीलिए आप लोगों को समझ, समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर सेव एज में क्लिक करूंगा। सेव एज में क्लिक करने के बाद मैं फिर से यहाँ पर जो देखो, एक तो मैंने अभी ये PPTX में करा है, लेकिन मैं इस बार में यहाँ पर मैं रोल नंबर नहीं देता हूँ, यहाँ पर मैं समझाने के लिए कुछ भी नाम दे देता हूँ। यहाँ पर मैं .ppt कर देता हूँ, ठीक है, .ppt। और यहाँ पर .ppt में सेव करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ता है, देखो ये तो था PPTX में, लेकिन ये है .ppt में हम लोग इसको सेव करेंगे। तो इसको करने के लिए आप लोगों को कुछ नहीं करना पड़ेगा। बाय डिफॉल्ट तो आप लोगों को ये वाला रहता है, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर देखो, यहाँ से थोड़ा सा नीचे आना, पावर पॉइंट नाइनटीन सेवन और two thousand thirteen, sorry two thousand three, three वाला जो है यहाँ पर देखो संतानवे से 2003 वाला जो है यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जब आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दोगे, ठीक है, यहाँ पर अब मैं फाइल का नाम भी दे देता हूँ फिर से। देखो ये सी फाइल में यहाँ पर सेव हो रहा है, ठीक है, लेकिन आप लोगों को सी में नहीं करना है, वह डेस्कटॉप में ही मैं करके दिखाता हूँ, ठीक है। इसको भी तो मैं डेस्कटॉप में कर लिया, इसको पीपीटी नाम दे देता हूँ मैं, .ppt।
या फिर पीपीटी नाम दे देता हूँ, ठीक है। इसको मैं सेव कर लूँगा। अब मैं दोनों फाइल को आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूँ तो आप लोगों का डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलो मैं इस यहाँ पर मिनिमाइज कर लेता हूँ विंडो को। तो मैंने विंडो को मिनिमाइज कर दिया और यहाँ पर मैंने एक सीएसटी नाम का एक फाइल बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सीएसटी नाम का एक फाइल मेरे को यहाँ पर मिल जाएगा आप लोगों को। तो देखो ये तो था नया वाला वर्जन में मैंने आप लोगों को करके दिखाया, ठीक है, 2007 या फिर 2000 आगे का वर्जन में, तो मेरा 2013 का वर्जन है। तो इस तरह से इसको अगर आप लोग इसका प्रॉपर्टी देखोगे, मैं दिखाता हूँ यहाँ पर प्रॉपर्टी दिखाता हूँ। तो ये वाला जो फाइल सेव हुआ है आप लोग यहाँ पर देख सकते हो .pptx में हुआ है, देख सकते हो ना, .pptx में। तो यहाँ पर .pptx में हुआ है, लेकिन आप लोगों को .pptx में नहीं करना है, ध्यान रखना। आप लोगों को किस में करना है, यहाँ पर जो मैंने बाद में सेव करा इस इसमें आप लोगों को सेव करना है दो हज़ार उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 2003 वाला में, ठीक है। तो इसका मैं प्रॉपर्टी अगर आप लोगों को दिखाऊं तो देखो जिस तरह से आप लोगों को बोला गया था वही वाला फॉर्मेट है .ppt, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आप, आप लोगों को एक बार दिखा भी देता हूँ पीडीएफ में। आप लोगों को देखो क्या बोला गया था .ppt, तो आप लोगों को .ppt में ही करना है, ठीक है, ध्यान रखना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो .ppt में सेव कर लेना है। इसी तरह से आप लोगों को एक्सेल और वर्ड भी करना है, ठीक है। तो मैं इसको आप लोगों को डिफरेंस डिफरेंस दिखाने के लिए आप लोगों को मैंने दिखाया कि दोनों को किस तरह से सेव करके अलग अलग मैं आप लोगों को शो करा कि ताकि आप लोग अधिक से अधिक समझ पाओ, ठीक है। अब चलो मैं एक्सेल को सेव कर लेता हूँ। मैंने देखो यहाँ पर एक एक्सेल का ऑलरेडी बना हुआ है और ये सेव भी करा हुआ है, लेकिन चलो मैं एक न्यू फाइल ही ले लेता हूँ ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर मैं इसको करूँगा तो मैं मेरे को सेव एज के फॉर्मेट में सेव एज करके करना पड़ेगा, तो मैं सेव एज करके नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं कंफ्यूज हो जाते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल सी कर लेता हूँ, एक नया मैं यहाँ पर फाइल बना लेता हूँ, ठीक है। तो मैं एक न्यू ओपन कर लेता हूँ, न्यू वर्कबुक, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं उसी को कंट्रोल भी करके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो चलो मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया एज इट इज, जिस तरह से था उसी तरह से कर दिया। अब आप लोग को इसको सेव करना है तो आप लोग कंट्रोल एस भी कर सकते हो या फिर आप लोग यहाँ से भी कर सकते हो। तो आप लोग कंट्रोल यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करोगे सेव में तो आप लोग सेव में चले जाओगे। आप लोगों ने डेस्कटॉप के अंदर एक फाइल बनाया था सीएसटी के नाम में, आप लोग को वहीं पर सेव करना है ताकि आप लोगों को इजी टू फाइंड होगा, ठीक है। तो मैं ब्राउज में चल जाऊंगा। ब्राउज में चले जाने के बाद आप लोगों ने डेस्कटॉप में एक फाइल किस नाम से बनाया था, सीएसटी के नाम से बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करके आप लोगों को इसी तरह से रोल नंबर अपना दे, दे देना है, जो भी आप लोगों का रोल नंबर होगा। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ one two three four five six, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का एक्सेल जो होता है, किस क्वेश्चन नंबर, एक्सेल का जो क्वेश्चन नंबर होता है वो कितने नंबर पर आता है, तो एक्सेल का मैं एक बार दिखा देता हूँ आप लोगों को पीडीएफ में। तो देखो एक्सेल जो है क्वेश्चन नंबर सी में हमेशा रहेगा, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर सी में ही सेव करना है, ध्यान रखना। तो मैं यहाँ पर सी कर दूंगा, तो यहाँ पर आप लोगों को सी में सेव कर देना है ताकि आप लोगों को समझ में आए। और ध्यान रखना आप लोगों को फॉर्मेट क्या करना है। ये देखो 2007 का, ये 2013 का वर्जन है, तो यहाँ पर XLS में होगा, ठीक है। लेकिन आप लोगों को एक्स में नहीं करना है, आप लोगों को सिंपली XLX में करना है। तो आप लोग क्या करोगे, यहाँ पर भी आप लोगों को एक्सेल उन्नीस सौ संतानवे से लेकर दो, दो हज़ार तीन वाला दिख जाएगा, तो आप लोगों को यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करके आप लोगों को सेव कर देना है, तो ये सेव हो जाएगा। इसी तरह से आप लोग को ms word में भी डॉक .Doc में सेव करना है। तो चलो मैं यहाँ पर भी करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर कोई भी एक पैराग्राफ ले लेता हूँ रैंडम सा, ठीक है। तो चलो मैं यहाँ पर रैंडम पैराग्राफ ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर एक रैंडम पैराग्राफ को कर लेता हूँ, चलो ठीक है। तो देखो यहाँ पर एक रैंडम पैराग्राफ आ गया है, आप लोगों का जो भी पैराग्राफ होगा अपने हिसाब से। तो मैं यहाँ पर फिर से सेव कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल एस प्रेस करता हूँ डायरेक्ट। अभी तो मैंने यहाँ से दिखाया आप लोगों को, अब मैं डायरेक्ट कंट्रोल एस करूंगा तो यहाँ पर आ जाऊंगा। तो आप लोग यहाँ पर क्लिक जैसे ही करोगे आप लोग को यहाँ पर डेस्कटॉप देखने को मिलेगा, ठीक है। देखो डेस्कटॉप यहाँ पर आप लोग को देखने को मिले, मिलेगा। और ये वाला फाइल आप लोग ने पहले से क्रिएट करके रखा था, तो आप लोग को यहाँ पर ही सेव करना है। तो मैं यहाँ पर नेम को क्या करूंगा, आप लोग का जो भी रोल नंबर होगा मैं one two three four five six दे देता हूँ। और वर्ड जो है क्वेश्चन नंबर कितना में आता है, बी में आता है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, बी कर देंगे। बी करके आप लोगों को किस फॉर्मेट में सेव करना है, तो आप लोगों को .Doc में करना है। .Doc में करने के लिए आप लोगों को वर्ड संतानवे से लेकर 2003 में आप लोगों को क्लिक कर देना है, देन आप लोगों को सेव कर देना है, ठीक है। तो अब आप लोगों का सारा चीज सेव हो चुका है। तो चलो अब हम लोग इसको विंडो को क्लोज कर देते हैं। पहले तो मैं यहाँ पर विंडो को क्लोज कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर देखूंगा आप लोग जो जो फाइल मैंने सेव करा है आप लोग को एक ही जगह में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग का इसी तरह से आप लोग को फाइल देखने को मिलेगा एग्जाम के अंदर आप लोग का डेस्कटॉप में। और वो जो इन्विजिलेटर है प्रिंट प्रिंट आउट का जो काम है वो इन्विजिलेटर करेंगे, ठीक है। आप लोग को प्रिंट आउट नहीं करना है, वो आएंगे इस फाइल को खोलेंगे इस तरह से, ठीक है। आप लोग को अलग अलग से वो अपने से प्रिंट प्रिंट आउट कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं आप लोग को अभी ओपन करके भी दिखा देता हूँ। चलो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। आप, आप लोग प्रॉपर्टी में देखोगे तो देखो मैं इसका दिखा भी देता हूँ आप लोग को, .xls में हुआ है। और यहाँ पर आप लोग वर्ड भी देख लो, .xls में हुआ है, ठीक है। मैं आप लोग सॉरी xls में नहीं, .Doc में हुआ है। वर्ड तो .Doc में होता है ना, डॉक में, ठीक है। एक्स यहाँ पर नहीं आएगा, लेकिन आप लोग 2017 में जो बाय डिफॉल्ट आएगा उसमें आप लोगों को डॉक के बाद आप लोग को एक्स भी अलग से देखने को मिलेगा, लेकिन आप लोग को इसी फॉर्मेट में करना है, ध्यान रखना। उसके बाद आप लोग यहाँ पर भी क्लिक करोगे तो प्रॉपर्टी में जाओगे तो यहाँ पर देखो आप लोग .ppt आप लोगों को देखने को मिल रहा है। और ये वाला आप लोगों को मैंने एग्जाम्पल डिफरेंस समझाने के लिए किया था 2013 के वर्जन में। तो यहाँ पर आप लोगों को देखो एक्स देखने को मिलेगा, लेकिन आप लोगों को इस वाला फॉर्मेट में नहीं करना है, ध्यान रखना, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को सारा चीज समझा दिया एज इट इज. अब आप लोग इसको ओपन भी कर सकते हो। इसी तरह आप लोगों का इन्विजिलेटर जो है आएंगे, ओपन कर लेंगे और डायरेक्ट प्रिंट आउट वो निकाल लेंगे, ठीक है। आप लोगों को कुछ करने का जरूरत नहीं है, वो खुद से प्रिंट आउट आप लोगों का निकाल लेंगे। तो यही था एक छोटा सा वीडियो, आशा करता हूँ आप लोगों को सारा चीज समझ में आया होगा।
और मैंने आप लोगों को समझाने का पूरा पूरा कोशिश करा है, ठीक है। आप लोग कोई भी पेड क्लास ले लो, ठीक है, आप लोगों को इतना डिटेल में कोई नहीं बता सकता है, ठीक है। बता सकता है, ये नहीं बोलूँगा मैं, लेकिन आप लोगों का कोई, आपको, मेरे को नहीं लगता है कि कोई बताएगा, ठीक है। तो एक वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मैं एक छोटा सा अपडेट दे दूँ आप लोगों को, अगर आप लोगों को एग्जाम लेवल का प्रैक्टिस सेट चाहिए तो आप लोग मेरा पीडीएफ को बाय कर सकते हो। एक तो है थर्टी रुपीज़ का, एक है फोर्टी फाइव रुपीज़ का। अगर आप लोग फोर्टी फाइव रुपीज़ का परचेज करते हो तो वहाँ पर आप लोगों को एग्जाम लेवल का सिक्स प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेगा। और अगर आप लोग थर्टी रुपीज़ वाला परचेज करते हो तो वहाँ पर आप लोगों को फोर सेट हाई लेवल का प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये था आप लोगों को दोनों पीडीएफ का BUY LINK इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से डायरेक्ट बाय कर सकते हो, ठीक है। और मैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट का जो मैंने बताया कि अगर आप लोगों को सारा पॉइंट जानना है तो आप लोगों को मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूंगा, तो उस वीडियो को जरूर से जरूर देख लेना एग्जाम से पहले पहले, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो ये था एक छोटा सा वीडियो, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.